हालो इस्टोडेंट्स, क्लास UKG, चैप्टर वन, इंग्लिश का, आज हम इंग्लिश रिट करेंगे, वैसे था आप LKG, नर्सरी LKG में आप ABCD, अलफाबेट सब भी पढ़े हैं, स्मॉल लेटर, कैपिटल लेटर, सारे रिट किये हैं, आज हम वापस UKG क्लास के अंदर को दिखा ही दे रहा है, देखो, यह जो बड़ी ABCD, इसमें जो लिखे हैं, इसको बोलते हैं, कैपिटल लेटर, क्या बोलते हैं इसको, कैपिटल लेटर, कैपिटल यानि जो, जब हम कोई भी मीनिंग लिखते हैं, जब अपना नाम भी लिखते हैं, तो इसमें जो फस्ट होगा वो क्या अक्सर क्या होगा बड़ा होगा अब देखो capital letters क्या है capital letters यानि बड़ी ABCD revision of alphabet मेरे साथ बोलो सब revision of alphabet हम किसका अध्यान करेंगे आज revision किसका करेंगे alphabet का alphabet कौन से होती है यह जो ABCD लिखी वी होती इसको बोलते alphabet ठीक है यह है capital letter कौन से letter है capital letter capital यानि बड़ी ABCD जिसमें सारे अक्सर बड़े बड़े लिखे होए है जैसे A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z हम इसको ऐसे read करेंगे पहले हम कैसे करते है A for apple B for ball C for cat D for dog E for elephant F for fish G for gun H for hand hand भी होता है I for ice cream J for joker Jug K for kite L for lion M for monkey N for nose O for orange P for parrot Peacock Q for queen R for rabbit S for sun T for tiger U for umbrella V for when W for watch X for exmus Y for yak Z for zebra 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 भी होता है और Jew भी होता है जेबर तो एक की animals होगा लेकिन Jew जोज होगा उसमें खूप सारे animals भी होंगे आगे आगे आपको इसको क्या बोलेंगे capital letter यानि बड़ी A B C D अब इसी का देखो चोटा रूप, इसको बोलते है small letter यानि छोटी ABCD, कौनसी ABCD है यह? छोटी ABCD, अब देखो, यह इसमें क्या है? इसको भी A बोलेंगे U, V, W, X, Y, Z यह कौनसे letter है? small letter अब देखो, हमें कैसे पता चलेगा यह चोटी है यह बढ़ी है अब देखो, मैं आपको कुछ यहापे letter, small letter और capital letter दौनों लिखके बताते हूँ देखो, यहाँ दिख रहा है सबको? यहाँ सबको दिख रहा है? हाँ, अब देखो, जैसे हमने लिखा यह क्या है? A क्या है यह? A यह कौनसा letter है? capital letter और यह कौनसा है? small letter तो यह दोनों क्या है? A क्या है यह दोनो? A अब देखो, यह B और यह भी है B यह A, यह रहा A यह भी छोटा है, यह भी A है तो यह हो गया A B C यह इसको बड़ा लिखना है, इसको छोटा लिखना है यह हो गया D E F G H I J K J L M N O P Q R S P U V W X X Y Z ठीक है? अब देखो, इसके कौन सी कैपिटल लेटर? यह क्या है? इस्मॉल लेटर. अब इसे हमने दोनों लेटर एक साथ लिख दिए. ताकि आपको पता चले कि यह A है, तो यह भी A है. यह दोनों क्या है? अब देखो, इसमें B कैसा है? अब देखो, हमने इसमें B बनाया कैसे? इसको ऐसे है, B. और एक कौन सा B है? यह P बनाया, फिर P को यहां से, यह बड़ा B बना दिया. है ना? तो यह दोनों क्या है? जैसे B. यह दोनों क्या है? C. D को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, capital letter में, small letter में D हम ऐसे लिखेंगे. E, E को हम ऐसे भी लिखते हैं और हम S को ऐसे भी बना के लिखते हैं E, यह हो गया F, यह दोनो G है यह capital letter का, यह small letter का यह है H, यह दोनों क्या है? H I, यह बड़ा I, यह छोटा I capital letter, small letter J, capital letter, small letter K, capital K, small K capital L, small L capital M, small M capital N, small N capital O, small O capital P, small P capital Q, small Q capital R, small R capital S, small S capital T, small T capital U, small U capital V, small V capital W, small W capital X, small X capital Y, small Y capital Z, small Z आगे आपको यहां तक समझें? अब देखो अब आपने देखा इसको कि इसमें capital कौन सा है और small कौन सा है? अब देखो हमें आप पैचान करनी है कि हमने यहां लिखा match करना है जैसे हमने लिखा यहां A A B C D लिख दिया हमने यहां? तो हमने इसके सामने लिखा यह B C D A अब बताओ अभी आपने यह इस small letter capital letter दोनों साथ में किये अब मुझे बताओ इसमें capital कौन सा है, small कौन सा है, दोनों को क्या करना है, match करना है अब यहां A है, यह कौन सा A है, capital A तब small A कहा है इसमें, यह रहा है small पर, इनको क्या करेंगे, हम match करेंगे, क्यों? क्योंकि यह दोनों A है कौन से दोनों? एक capital A दूसरा कौन सा है? small A फिर कौन सा है B B कौन सा है इसमें? यह कौन सा B है? capital तो small B कहा है? यह रहाँ small B capital B small B इन दोनों को match करना है फिर है capital C small C इस C को हम थोड़ा छोटा कर देते हैं तो इस हो गए छोटा ठीक है? यह क्या है? capital C यह क्या है? small C capital C को small C से क्या करना है? match करना है यह हो गया फिर देखो D यह कौन सा D है? capital तो small D कहा है? यह रहा तो capital D small D इसी तरह यह पूरी हमारी A, B, C, D कौन-कौन सी है? capital letter small letter आपको पता चलगे कि दोनों A साथ में लिखे capital and small तो दोनों क्या है? A है यह दोनो B यह दोनो C यह दोनो D D को ऐसे भी लिखते हैं और इसको ऐसे भी लिखते हैं आगे यह तक समझ बे? वापस revision के जरूत है? नहीं है? OK